कि साती आज के सुडियो में में आपको प्लिंद बीम के बारे में बतना चाहते हैं यह जो बेस्मेंट हैट है ना फाइफ फिट तक लिए गया क्यों बलता है अलड़ी यहां पर रोड नहीं है कुछ बिन उसके लिए फाइफ फिट हैट लिए गया और इसके साथ जो है ना अ बेनी सीजर में रहता है वहाँ पर दसने का चांस रहता है उसके लिए पहले ही एक काम कर लेना हम नेक्स्ट बात करते हैं प्लिंद बीम का साइज इसके अंदर का रोड कितना यूज करना चाहिए और क्या-का साइज रहना यांबर जैसे आप देख रहे हैं प्लिंद जैस इस प्लिंद बीम का साइज है और मैं अभी दिखाता हूं आपको वहां से कैसा लिया रहे है अब कर दो यह का रहा है आपका सेप्रेट टैंक और दूसरा जो आ रहा है आपका सम्प वाटर स्टूरेज के लिए सम्प आ रहा है यहां पर कि इस सम्प पर यह जहां पर टैंक 12 mm का रोट इस्तमाल किया है 12 एंड 8 mm कि यह सेप्रेट है कि टू ब्लॉक वाले सेप्रेट टैंक और फिर आपका अंदर दिखा था हूँ यह सम्प है इतना बड़ा सा स्टूरेज के लिए कि यह यह देखिए तो आलमस्ट एक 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 रेक्टेंगल शेप में रेक्टेंगल स्कॉर टाइप में आलमस्ट सेम इसका साइज की बात करें तो विट में आपको तो फाइव फिट सिक्स फिट सेवन फिट डिपेंड और डेप्थ में जो है टैन फिट तक लिए गया है यह आप अपने अनुसार ले सकते जिदना आपको चाहिए उतना ले सकते आप लोग हाँ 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 यह नहीं है चला अब हम बीम देख लेते कैसा है आपर जैसे जैसे आपको फ्यूचर का प्लान है जैसे यहां पर कॉलम्स या फिर जो दिवार है जैसे आ रहे है उसके हिसाब से यहां पर प्लिन बीम का काम किया गया यहां पर आप लोग देख सकते हैं कॉलम्स का साइज 9 x 15 और 9 x 18 लिया गया यहां पर देखे वर से फर्स्ट आता हॉल एक इदर बादरूम आ रहा है वहां पर एक बेडरूम उदर जो हैं किचान आ रहा है और इदर जो है फर्स्ट एक हॉल आता है आइसा है है और सब दुर्फ थोड़ी से आफसेट एरिया दिया गया है जैसा देख रहे है आपनों यह संप है